साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। लॉकडाउन के बीच में भारत की दो तरह की तस्वीर उभर कर सामने आ रही है। एक तस्वीर वो जहां देश का मजदूर वर्ग लॉकडाउन की स्थिति में पड़ा करा रहा है और वो कह रहा है कि हमारे पास जरूरी संसाधनों और खाने पीने के राशन की भी कमी हो रही है। दूसरा मजदूर तबका वो जो पैदल चल करके सैकड़ों किलोमीटर अपने घर वालों के पास जाने को उतावला है। तीसरा मजदूर और श्रमिक वर्ग वो जो अपने घर से दूर रोजी रोटी कमाने के लिए अपने प्रदेश को छोड़ करके किसी दूसरे प्रदेश में गया था, वो वहां फंसा हुआ महसूस कर रहा है। इसी बीच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक पीएम केयर्स नाम से एक चैरिटेबल ट्रस्ट की घोषणा की। उसमें खबर आ रही है कि हजारों हजार करोड़ रुपए धनाधन दान किया जा रहा है। तो एक लोकतांत्रिक देश में लोगों को यह पूछने का अधिकार है कि आखिर हर आपदा के समय में लोग दिल खोलकर दान देते हैं, इतना चंदा आता है, तो ये चंदा आखिर जाता कहाँ है? ये सवाल इस समय पूछना लाजमी इसलिए भी हो जाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो नए एक चैरिटेबल ट्रस्ट की घोषणा की है, पीएम केयर्स फंड जिसको नाम दिया है, Prime Minister Citizen Assistant and Relief in Emergency Situation Fund, आखिर इसकी घोषणा ही क्यों की है, जबकि देश में 1948 से चला रहा एक फंड है पीएमएनआरएफ, जिसको हम लोग प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष के नाम से जानते हैं, प्रधानमंत्री नेशनल रिलीफ फंड इसको कहा जाता है। तो ऐसे में लोगों के जहन में सवाल उठना लाजमी है कि जब प्रधानमंत्री के नाम से पहले से एक राहत कोष बना हुआ था तो अचानक से ये नया पीएम केयर्स फंड बनाने की जरूरत क्या थी? जो लोग सवाल उठा रहे हैं उनके सवाल उठाने के आधार में बता देता हूं। भारत में ट्रस्ट जो होते हैं वो इंडियन ट्रस्ट एक्ट अठारह के तहत काम करते हैं। किसी भी ट्रस्ट को बनाने के लिए ट्रस्ट डीड बनाई जाती है जिसमें स्पष्ट किया जाता है कि ट्रस्ट का उद्देश्य क्या है, संरचना क्या होगी, कौन-कौन इसके पदाधिकारी होंगे, कौन-कौन इसके ट्रस्टी होंगे, उसको हम बायलॉज की के रूप में भी जानते हैं। सब रजिस्ट्रार के यहाँ इसका रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि पीएम ने ये केयर्स फंड बनाने के लिए कब रजिस्ट्रेशन करवा लिया, कब इसका बायलॉज बनवा लिया, कब इसकी ट्रस्ट डीड तैयार करवा ली, ये लोगों को अभी तक पता नहीं चल पा रहा है। कुल मिलाकर के लोग इसकी पारदर्शिता पर सवाल उठा रहे हैं क्योंकि 1948 से इस देश में आपदा के समय जिस राहत कोष का इस्तेमाल किया जाता है वह प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष। उसमें जो लोग दान देते हैं उसकी अपनी एक वेबसाइट बनी हुई है, उसमें आप जाकर के देख सकते हैं किन किन लोगों ने दान दिया है और अभी तक उसका कितना पैसा सुरक्षित है। इसके अलावा सीएजी यानी कि नियंत्रक एवं महालेखा लेखा परीक्षक हर साल उसका ऑडिट करते हैं, यानी कि उसमें पारदर्शिता ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पारदर्शिता का अभाव लोगों को इसलिए भी रख लग रहा है क्योंकि प्रधानमंत्री अचानक से सामने आए, उन्होंने इसमें चंदा मांगा और बताया कि प्रधानमंत्री यानी कि खुद मैं इसका चेयरमैन हूं, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इसके सदस्य हैं, गृह मंत्री अमित शाह, वित्त मंत्री निर्मल, निर्मला सीतारमण इसकी सदस्य हैं। उसमें किसी भी नौकरशाह को नहीं रखा गया है, किसी भी विपक्ष के नेता को नहीं रखा गया है, इसलिए लगातार इस फंड के बनाने पर सवाल उठ रहे हैं। तमाम सारे भक्त लोग इस बात को लेकर सवाल उठाएंगे कि ऐसे समय में जिस समय देश कोरोना की आपदा से जूझ रहा है, आप इस फंड पर सवाल उठाने के लिए बैठे हैं। तो मेरा सवाल भी ये है कि जब देश कोरोना की आपदा से जूझ रहा था उस समय क्यों आपको अपने नाम की कैमरे के सामने आने की पड़ी थी कि आपको एक नया फंड बनाना पड़ जाए। प्रधानमंत्री राहत कोष की ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर जाते हैं तो उसमें स्पष्ट दिखाई देता है कि 4 जून 2019 तक, यानी कि लास्ट अपडेट जो किया गया था उसमें 3800 करोड़ रुपए इस रिलीफ फंड में बकाया था। 2018-19 में इसमें सात सौ तिरासी करोड़ रुपए से ज्यादा का चंदा लोगों ने अपने सहयोग से दिया। तीन सालों का आंकड़ा अगर अभी इसी वेबसाइट के हिसाब से आप देखें तो जितना धन आया उसका आधा भी सरकार खर्च नहीं कर पाई। फिर जरूरत क्या थी कि आप अचानक से ऐसे समय में प्रधानमंत्री के नाम से एक अलग से फंड बनाएं और उसमें चहेते अपने अक्षय कुमार से 25 करोड़ रुपए दान करवा, करवा लें और अपने व्यापारी मित्र गौतम अडानी से 100 करोड़ रुपए का दान करवा लें। इसके बाद दनादन बारिश शुरू हो गई। नेशनल जनमत चूंकि किसी भी बात पर सवाल केवल विपक्ष के नेताओं के आधार पर नहीं लगाता है, बल्कि उसका कोई तथ्यात्मक आधार होता है। तो मैं इस फंड पर सवाल क्यों उठा रहा हूं वो एक उदाहरण से आपको समझा देता हूं। इस समय अक्षय कुमार चूंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बेहद करीबी बने हुए हैं और राष्ट्रभक्ति की भावनाओं से ओतप्रोत खबरों को बना करके उससे अच्छा खासा व्यापार भी कमा रहे हैं। उन्हीं अक्षय कुमार के कहने के आधार पर सरकार ने 2018 में एक ट्रस्ट बनाया था, भारत के वीर ट्रस्ट। ट्रस्ट में 7 लोगों को ट्रस्टी बनाया गया था, जिसमें अक्षय कुमार भी शामिल थे। ट्रस्ट की घोषणा होते ही बताया गया कि इसमें 40 करोड़ रुपए का चंदा आ गया है। ये ट्रस्ट उन लोगों के लिए बनाया गया था जिन लोगों को शहीद का दर्जा नहीं मिल पाता है, यानी कि पैरामिलिट्री फोर्सेस, अर्धसैनिक बलों के जवानों के लिए। 14 फरवरी 2019 को पुलवामा में आतंकी घटना में 40 से ज्यादा जवान शहीद हो जाते हैं। 14 फरवरी 2020 को एक रिपोर्ट प्रकाशित करता है इंडिया टुडे। उसकी हेडिंग होती है, पुलवामा का एक साल, शहीद की पत्नी लगा रही गुहार, अब तो सुन लो सरकार। इस पूरी खबर में बताया यह जाता है कि एक साल में जो पुलवामा अटैक में शहीद हुए थे उनके घर वालों का क्या हाल है। एक उदाहरण आपको बता देता हूं। आगरा के रहने वाले सीआरपीएफ के जवान कौशल कुमार रावत की स्टोरी इसमें कवर की गई है। उनकी पत्नी ममता के हवाले से बताया गया है कि एक साल से वो ऑफिसों के चक्कर काट रही है, लेकिन जो घोषणाएं हुई थी वो पूरी नहीं की गई। दूसरा एक उदाहरण बता देता हूं आपको। पुलवामा हमले के 36 घंटे के भीतर बताया गया सरकार की तरफ से कि 7 करोड़ रुपए का चंदा केवल इस ट्रस्ट में पुलवामा के शहीदों के नाम पर आ गया। लेकिन पुलवामा के शहीदों की एक स्थिति बताई, दूसरी बता देता हूं, महाराष्ट्र के बुल्ढाना में रहने वाले संजय राजपूत और नितिन राठौर के घर जब एक साल बाद ये रिपोर्टर पहुंचे तो उनके घर वालों ने भी यही कहा कि हमें आश्वासन मिला है, झुंझुना मिला है, लेकिन अभी तक कुछ भी सरकारी मदद नहीं मिल पाई है। कमोवेश यही हाल राजस्थान के धौलपुर जिले के चैतपुर के रहने वाले भागीरथ का भी था। आप अपने आसपास ही चेक कर लीजिए, उसमें शहीदों के और नाम मैं बता देता हूं। प्रदीप यादव, तिलक राज, मैनपुरी के रहने वाले राम वकील, उन्नाव के रहने वाले अजीत कुमार आजाद, चंदौली के रहने वाले अवधेश यादव, देवरिया के विजय मौर्य, तमाम लोग, अन्य लोग भी इसमें शहीद हुए थे। उन शहीदों के घर के आसपास जाकर के स्वयं चेक कर लीजिए कि वास्तव में जो ये रिलीफ फंड बनते हैं इनका पैसा उन लोगों तक पहुंच पाता है या नहीं पहुंच पाता है। वो सरकार जो ये दिखाने की कोशिश करती है कि हम हमेशा सैनिकों के साथ खड़े रहते हैं, उस सरकार के राज में ही जब ये मांग उठती है कि पैरामिलिट्री फोर्सेस यानी कि अर्धसैनिक बलों के जवान अगर सही युद्ध भूमि में मारे जाते हैं तो उनको शहीद का दर्जा क्यों नहीं मिलता है, तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के समय में ये मांग पूरी क्यों नहीं की जाती है। उस समय तो गृह मंत्री थे राजनाथ सिंह, जब पुलवामा में अटैक हुआ था तो उनके समय में, या अब अमित शाह हो गए हैं, एक छोटी सी मांग क्यों पूरी नहीं की जा रही है? क्यों इनके नाम पर जो रिलीफ फंड बनाया गया था उसका पैसा इन शहीदों के घर में नहीं पहुंचाया जा रहा है? तो निश्चित तौर पर मैं सवाल उठाऊंगा कि एक ऐसा केयर फंड प्रधानमंत्री सामने लेकर के आए हैं जिसकी विश्वसनीयता संदिग्ध है, अभी पता ही नहीं है कि इसमें कौन-कौन लोग शामिल होंगे और उसका ऑडिट होगा भी या नहीं होगा, क्योंकि प्रधानमंत्री कार्यालय या प्रधानमंत्री के किसी आधिकारिक प्रवक्ता की तरफ से अभी कुछ भी जानकारी नहीं दी गई है। मोदी जी के गली मोहल्ले में टहलते हुए जो अघोषित प्रवक्ता हैं उनकी तरफ से जो बातें सामने आ रही हैं, उन्होंने अपना पक्ष रखा है कि ऐसे फंड समय-समय पर बनाए जाते हैं। ऐसे लोगों से मेरा सवाल यह है कि एक भी उदाहरण बता दीजिए जब अपने देश के किसी प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री राहत कोष के अलावा अपने नाम से कोई फंड बनाया गया, बनाया हो। फंड बनते हैं लेकिन वो फंड छोटी-छोटी आपदाओं के लिए अलग से बनाए जाते हैं, प्रधानमंत्री किसी राहत कोष का नाम अपने नाम से नहीं रखते हैं। दूसरा, ऐसे लोग तर्क दे रहे हैं कि पीएम केयर फंड केवल कोरोना के लिए बनाया गया है, जबकि जो पहले से प्रधानमंत्री राहत कोष है उसमें तमाम सारी आपदाएं शामिल हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो ये केयर फंड शुरू करते हुए बात कही थी वो अपनी बात की ही पुष्टि करते नहीं दिखते हैं। उन्होंने कहा था यह फंड कोरोना जैसी कई विपरीत परिस्थितियों में जरूरत, जरूरतमंदों तक महत मदद पहुंचाने का काम करेगा। इसका मतलब भक्तों की काट प्रधानमंत्री ने ही काट दी। वो खुद कह रहे हैं कि कोरोना जैसी कई विपरीत परिस्थितियों में, तो अगर कई विपरीत परिस्थितियों के लिए फंड बना था तो प्रधानमंत्री राहत कोष जो पहले से बना हुआ था उसमें आपत्ति कहां थी?
कुछ भक्तों का तर्क यह है कि प्रधानमंत्री द्वारा अलग से केयर फंड की घोषणा करने के साथ ही तमाम सेलिब्रिटीज ने इसमें पैसा डाल दिया है, इसलिए ज़्यादा चर्चित हो जाएगा तो इसमें ज़्यादा पैसा आएगा। ऐसे लोगों से मेरा अनुरोध है कि प्रधानमंत्री अगर ऑफिशियल तौर पर राहत कोष में ही पैसा मांगते और इन तमाम सारे सेलिब्रिटीज से उसी में पैसा ट्रांसफर करवा लेते तो उस ट्रस्ट का भी अपने नाम आप नाम हो जाता। जैसे प्रधानमंत्री इस ट्रस्ट में अलग से पैसा मांग रहे हैं, वैसे ही राहत कोष में भी पैसा मांग लेते तो लोग उसमें भी दे देते। जब आप भक्तों से सवाल करिए तो वो कहते हैं कि PM India dot G O V dot in website पर चले जाइए, आपको इस ट्रस्ट के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी। मैं गया, मैंने खंगाला, मुझे सिर्फ इतनी जानकारी हुई कि इस ट्रस्ट में पैसा कैसे देना है। इसके अलावा यह भी जानकारी हो गई कि प्रधानमंत्री के अलावा उनके सिपह सालार, तीन और मंत्री उसके सदस्य हैं। इसके अलावा कुछ भी जानकारी नहीं हुई कि आखिर इस ट्रस्ट की डीड क्या है, बायलॉज क्या है और इसका रजिस्ट्रेशन कब हो गया, किन-किन क्षेत्रों में काम करेगा, इसका सोशल ऑडिट होगा या नहीं होगा, ये जानकारी मुझे उस वेबसाइट से नहीं मिल पाई। अभी तक मैं भक्तों से ये सवाल करना चाहता हूं कि मीडिया में आई जो सुनी सुनाई खबरें हैं, इसके अलावा अगर मुझे ये पता करना हो कि इस केयर फंड में अभी तक कितना पैसा आ गया है, कितने हजार करोड़ रुपए आ गए हैं, तो मैं कैसे पता करूंगा? मुझे छोड़िए, आप ही बता दीजिए कि आप एग्जैक्ट आंकड़ा इस फंड में आने का पता कैसे कर पाएंगे। नहीं कर पाएंगे, इसीलिए इस केयर फंड पर बार-बार सवाल उठ रहे हैं। क्योंकि प्रधानमंत्री जी ये पहले ही घोषणा कर चुके हैं कि इस ट्रस्ट में जो दान करेगा वो सीएसआर यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत माना जाएगा। इसके साथ ही साथ इनकम टैक्स की 80 जी के तहत उसको इनकम टैक्स रिटर्न भरने में भी छूट मिलेगी। लेकिन यहां पर भी सवाल उठे, कुछ लोगों ने बताया कि इस ट्रस्ट में जो पैसा देगा उसको केवल 50% हिस्से पर ही छूट मिलेगी, 50% पर छूट नहीं मिलेगी। अब इसकी पुष्टि कौन करे, क्योंकि कोई भी ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है, उस पर कोई भी ऑफिशियल जानकारी नहीं दी गई है। तो पूरे 100% डिडक्शन का लाभ मिलेगा या 50% पर डिडक्शन का लाभ मिलेगा, ये बात अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाई है। आपके मन में यह भी सवाल उठ सकता है कि प्रधानमंत्री आखिर इस समय में ऐसा करेंगे क्यों? मुझे जो बात समझ में आती है, सबसे महत्वपूर्ण बात, कैमरे में दिखने की चाहत, साथ ही साथ अपना महिमा मंडन करवाना और अपने आप को ऐतिहासिक पीएम बनने की होड़ में सबसे आगे रखना। इसलिए क्योंकि जब भी पीएम राहत कोष की बात होती है तो वेबसाइट पे या फिर कहीं भी चर्चा होती है कि 1948 में तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने यह कोष बनाया था, लेकिन जब पीएम केयर फंड की बात होगी तो बताया जाएगा कि 2020 में यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह फंड बनाया था। इसका मतलब उनका नाम भी हो जाएगा, प्लस वो ये भी बता पाएंगे कि मेरी पॉपुलैरिटी देखो कितनी है, मैंने जो पीएम केयर्स फंड बनाया उसमें लोगों ने दिल खोल करके दान दिया और इतने करोड़ों रुपए मैंने इकट्ठे कर लिए। या विपक्ष का जो आरोप है, मैं नहीं कह सकता, लेकिन विपक्ष का आरोप है, यह भी संभव है कि इस हिस्से का जो पीएम केयर, केयर्स फंड में पैसा आना है उसमें कोई बड़ा घोटाला हो, कोई बड़ा गोलमाल करने की साजिश हो। मेरे इस वीडियो पर तमाम सारे भक्त ये कहकर के सवाल उठाएंगे कि देश इस समय आपदा के दौर में है, ऐसे समय में लोग दिल खोल करके दान दे रहे हैं और मैं PM केयर्स फंड पर सवाल उठा रहा हूं। सवाल इसलिए उठा रहा हूं कि तमाम सारे लोग अपने जिले के जिलाधिकारी को कोष में पैसा दे रहे हैं, कुछ लोग सीएम के कोष में पैसा दे रहे हैं, प्रधानमंत्री के पास पास तो दो दो रिलीफ फंड हो गए, दोनों में लोग पैसा दे रहे हैं। तो फिर अगर इतना पैसा बार बार दिया जाता है, अभी भी पीएम का जो राहत कोष बना हुआ है उसमें अड़तीस सौ करोड़ रुपए बकाया है, तो फिर क्यों इस देश में कोई भी व्यक्ति भूखा सोने को मजबूर होता है? आप कौन सी आपदा का इंतजार करते हैं? इस समय कोरोना को लेकर जो आपदा चल रही है उसमें तमाम सारे आप स्थानीय अधिकारियों से बात करिए, वो कह रहे हैं कि हमारे पास ऊपर से ही ज़्यादा फंड नहीं आ पा रहा है। तो ये फंड जो इकट्ठा किया जाता है वो किसके लिए इकट्ठा किया जाता है? इसलिए मेरा अनुरोध है कि आप मेरे जैसे या किसी भी व्यक्ति के जो अपने अपने संगठन चला रहे हैं उसमें भरोसेमंद लोगों को छोड़ करके किसी को भी दान ना करें। आपको घर के आसपास अगर कोई व्यक्ति नजर आता है तो सीधे तौर पर उसको डायरेक्ट मदद पहुंचाइए या उस व्यक्ति को मदद दीजिए जो लगता है जिसके जिसके ऊपर आपकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स हो और आप उससे जवाब मांग सकें। क्योंकि इस तरह के जो फंड बनते हैं विलुप्त हो जाते हैं, उसमें कितना पैसा आया, कितना पैसा इनको दिया गया, बाद में बचा हुआ पैसा राम मंदिर में लग जाएगा कि कहां लग जाएगा, ना आपको पता है, ना हमको पता है, ना आप इन सरकारों से जवाब मांग पाएंगे। इसलिए मेरा अनुरोध है कि अगर आप चाहते हैं कि देश में कोई मजदूर भूखा ना सोए, देश में कोई रिक्शा चलाने वाला कोरोना के आपदा की स्थिति में भूखा ना सोए, तो आप खुद से अपने अगल-बगल मोहल्ले का सर्वे करिए और उसमें देखिए कि वास्तव में अगर किसी के घर में इंतजाम नहीं है तो आसपास एक दूसरे की मदद से वो इंतजाम उस तक पहुंचा दीजिए। क्योंकि तमाम संगठनों को पैसा देते हुए, चेक देते हुए फोटो भी खिंचवानी है, अधिकारियों से, नेताओं से अपने संबंध भी मेंटेन करने हैं, तो उनको उनके तरीके से काम करने दीजिए। जो लोग पीएम केयर्स फंड में या राहत कोष में पैसा दे रहे हैं, बड़े-बड़े लोग, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन सामान्य व्यक्ति जो पैसा दे रहा है वो अपनी जेब से पैसा खर्च करके ऐसे लोगों के घर में रोशनी करने का काम करे, वो ही ज़्यादा बेहतर होगा। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।